Hello everyone, welcome to our channel Everyday Life. आज की हमारी रोचक और उपयोगी जानकारी है difference between tomato ketchup and tomato sauce. इस वीडियो में हम ये भी जानेंगे कि Sauce एंड Ketchup वर्ड का असल अर्थ क्या है। तो चलिए शुरू करते हैं। आज सबसे पहले ये Tomato Ketchup शब्द Ketchup और Tomato Ketchup के जन्म का इतिहास थोड़ा झोल वाला है। यहाँ तक इनको इन अलग-अलग वर्तनी या स्पेलिंग द्वारा लिखा गया।
पुराने समय में Ketchup मशरूम, मछली, सिरका, नमक, अन्य मसालों से बनता था। सत्रहवीं सदी में जब स्पेन के लोगों ने दक्षिण अमेरिका से टमाटरों को लाकर अमेरिका और यूरोप में प्रस्तुत कर दिया, तब इस Ketchup में मछली और सब्जियों के साथ टमाटर भी डाला जाने लगा।
बाद में Ketchup में से मशरूम, मछलियों को हटाकर केवल पूरे पके टमाटरों से इसे बनाया गया। अमेरिका में फिलाडेल्फिया में जेम्स मेज ने 1812 ईस्वी में पहली बार Tomato Ketchup की विधि को छपवाया और धीरे-धीरे ये Tomato Ketchup दुनिया भर में प्रसिद्ध हो गया। इस Tomato Ketchup की मुख्य सामग्री में पानी, चीनी, टमाटर का पेस्ट, गाढ़ा करने वाले तत्व, प्याज, लहसुन, मसाले और प्रिजर्वेटिव्स हैं। हर ब्रांड के Ketchup की सामग्रियों और सामग्रियों के अनुपात में थोड़ी भिन्नता होती है। Tomato Ketchup हर किराना दुकान में उपलब्ध है। इस 200 ग्राम Ketchup का मूल्य साठ रुपये है। इसके समाप्त होने की अवधि 12 महीने है, परंतु बोतल खोलने के बाद आप इसे फ्रिज में रख 3 महीने तक उपयोग कर सकते हैं। आज दूसरा हमारे पास है ये Tomato Sauce. Sauce का मूल शब्द जिसे ये बना है उसका अर्थ होता है सॉल्ट यानी नमक या नमकीन। Sauce को सरल भाषा में भोजन का स्वाद बढ़ाने वाला, भोजन का पूरक या कॉम्प्लीमेंट करने वाला कहा जा सकता है। Sauce तरल, हल्की गाढ़ी से एकदम गाढ़ी हो सकती है, परंतु अधिकतर Sauce हल्की गाढ़ी से गाढ़ी के बीच की संरचना या कंसिस्टेंसी वाली होती हैं। मीट से बनी Sauce मांसाहारी भोजन के लिए और सब्जियों से बनी Sauce अक्सर शाकाहारी भोजन को बनाने, सजाने और स्वाद बढ़ाने के लिए उपयोग में लाई जाती है। आरंभ में Tomato Sauce को टमाटर, सब्जियां जैसे गाजर, मांसाहार के टुकड़े, आटा यानी फ्लावर, प्याज, लहसुन और तेल या मक्खन में पकाकर बनाया गया। स्वाद को निखारने के लिए ताज़ी हर्ब्स जैसे थाइम, बेजल और मसालों में नमक और काली मिर्च का भी उपयोग किया गया। फ्रांस में इसका स्वरूप लगभग आज भी ऐसा ही है और इस तरह से बनी Tomato Sauce फ्रांस की पांच मदर Sauce में से एक है। इस तरह की Sauce को शेफ ऑगस्टो एस्कोफियर ने अपनी पुस्तक में सन 1912 में शामिल किया था। Tomato Sauce मूलतः ना तो कड़वी होनी चाहिए और ना ही खट्टी और ना ही बहुत अधिक मीठी। वैसे Tomato Sauce सबसे अधिक पास्ता के साथ प्रसिद्ध हुई। पास्ता के साथ वाली Tomato Sauce थोड़ी भिन्न थी। Tomato Sauce हर देश अपनी खाद्य परंपरा के अनुसार बनाता है। विश्व के अनेक देशों में Tomato Sauce condiment न होकर भोजन की ग्रेवी जैसा हिस्सा है।
परंतु भारत तथा राष्ट्रमंडल देशों में टमाटो सॉस एक कॉन्डिमेंट या चटनी की तरह उपयोग में लाई जाती है। कॉन्डिमेंट के विषय में जानने के लिए आप हमारा पिछला वीडियो देख सकते हैं। इस टमाटो सॉस की मुख्य सामग्री चीनी, पानी, टमाटर का पेस्ट, गाढ़ा करने वाले तत्व, प्रिजर्वेटिव्स और मसाले हैं। टमाटो सॉस के हर ब्रांड की सामग्रियां और उनका अनुपात थोड़ा अलग-अलग होता है। कुछ ब्रांड टमाटर के साथ अन्य मसालों का समावेश कर यह सॉस बनाते हैं, जैसे tomato chilli sauce, hot and sweet tomato sauce. Tomato sauce के कई ब्रांड हर किराना दुकान में उपलब्ध हैं। इस 500 ग्राम सॉस का मूल्य 105 रुपये है। वैसे तो इसकी समाप्ति की अवधि 12 महीने है, परंतु एक बार बोतल खोलने के बाद इसकी समाप्ति की अवधि 3 महीने होती है। बोतल खोलने के बाद आप इसे फ्रिज में ही रखें। यहाँ आपने देखा कि इस सॉस और केचप की सामग्रियां लगभग एक समान है, परंतु क्योंकि इस ब्रांड ने इसमें लहसुन और प्याज नहीं डाला तो वो इसे टमाटो सॉस कह रहा है, क्योंकि सॉस में मसालों का समावेश भोजन की विधि के अनुसार बदला जा सकता है। टमाटो केचप टमाटो सॉस के मुकाबले खट्टी, मीठी और मसाले युक्त है। यह इन दोनों का आज एक मुख्य अंतर है। हालांकि इन दोनों का गाढ़ापन लगभग एक समान है। असल में टमाटो केचप और टमाटो सॉस की उपयोगिता एक दूसरे से भिन्न है। जहां सॉस भोजन का हिस्सा है, वहीं केचप चटनी की तरह खाया जाता है। वैसे भारत में बाजार में उपलब्ध टमाटो केचप और टमाटो सॉस का उपयोग लगभग एक समान है और हम आशा करते हैं कि आज की हमारी टमाटो केचप और टमाटो सॉस की यह झलक आपके Everyday Life में ज़रूर उपयोगी रहेगी। Thanks for watching and keep enjoying our everyday life.